मादुर्गा के पवित्र नौ दिन यानी नवरात्री साल में चार बार नवरात्री का त्योहर मनाय जाता है। नवरात्री में मादुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। नौ कन्याओं को जिन्हें मादुर्गा के नौ स्वरूपों के समान माना जाता है। शद्धा से भोजन कराय जाता है। इस बार चैतर नवरात्री 2 अपरेल 2022 दिन शनिवार से शुरू हो रही है। कलश की स्थापना चैतर मास की शुकलपक्ष की प्रतिपदा तिथी से होगी। कलश थापना शुबूरत 2 अपरेल सुभा 6 बचकर 10 नट से 8 बचकर 29 नट तक कुलपधी 2 घंटे 18 मिनट। कलश थापना के लिए सबसे पहले सुभाउट कर स्नान आधी करके साफ कपड़े पहने। मंदिर की साफ सफाई कर सफेद या लाल कपड़ा विछाएं। इस कपड़े पर थोड़े चावल रखें। एक मिट्टी के पात्र में जोंबोदे। इस पात्र पर जल से भरा हुआ कलश स्थापिक करें। कलश पर स्वास्तिक बना कर इस पर कलावा बांधे। कलश में साबुत सुपारी, सिक्का और अक्षत डाल कर अशोक के पत्ते रखें। एक नारियल ने और उस पर चुनुरी रपेट कर कलावा से बांधे। इस नारियल को कलश के ओपर पर रखते हुए देवी दुर्गा का आवाहन करें। इसके बाद दीप आदी जला कर कलश की पूजा करें। नवरात्री में देवी की पूजा के लिए सोना चांदी तामबा पीतल या मिट्टी का कलश स्थापित किया जाता है। किस दिन होगी मा दुर्गा के किस रूप की पूजा। नवरात्री चोथा दिन पांच अप्रेल 2022 दिन मंगलवार मा कुष्मांडा पूजा। नवरात्री पांचवा दिन 6 अप्रेल 2022 दिन बुधवार मा सकंदमाता पूजा। नवरात्री चोथा दिन 7 अप्रेल 2022 दिन गुरूवार मा कात्याईनी पूजा। नवरात्री चोथा दिन 8 अप्रेल 2022 दिन शुक्रवार मा कालवरात्री पूजा। नवरात्री आठवा दिन 9 अप्रेल 2022 दिन शनिवार मा महागोरी नवरात्री नवा दिन 10 अप्रेल 2022 दिन रविवार मा सिर्धिदात्री नवरात्री दसवा दिन 11 अप्रेल 2022 दिन सोंवार नवरात्री पार्ना नवरात्री के पहले देन सुभा जल्दी उठकर नहाएं स्वच्चु वस्त्र धरन करने के बाद कलश को पूजा घर में रखे मिट्टी के घड़े के गले में पवित्र धांगा बांदे अब कलश को मिट्टी और अनाज के बीच के एक परत से भरे कलश में पवित्र जल्भर कर उसमें सुपारी, गंध, अक्षत, दुर्वा घांस और सिक्के डाले कलश के मुख पर एक नारिल रखे कलश को आम के पत्तों से सजाए मंत्रों का जाब करे कलश को फूल, फल, धूप और दियार पित करे दिवी महतम्य का पाठ करे कलश करे दिवी महतम्य का जाब करे